हेलो बच्चों, तो आप बच्चों आप लोगों को इंतजार था कि आपके CUET के admit card कब आने वाले हैं, स्पेशली जिनका एग्जाम 4 को है, 5 को है, 6 को है, 7 को, मतलब जिनके एग्जाम बहुत जल्दी होने वाला है, तो उन सबको इंतजार था कि CUET का जो आपका admit card है वो कब आने वाला है। तो एनटीए की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। तो ये पूरा नोटिफिकेशन देखो, 2 अगस्त आज ही ये नोटिफिकेशन आया है। तो इस सारे को हम डिस्कस कर लेते हैं क्या यहाँ पर और क्या चीज़ आपको ध्यान रखनी है, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखना बिल्कुल। तो यहाँ पर आपको कह रहा है कि सुबह 10 बजे से आपका जो CUET admit card है वो आपको मिलने लगेगा। For the examination to be held on the 4, 5 and 6। ये डेट याद रखना, यहाँ पर सिर्फ बाकी सब परेशान मत होना, जिसका एग्जाम 4 को है, 5 को है या फिर 6 को है, सिर्फ उसको अभी admit card यहाँ पर download करना है, ठीक है। उन्हीं के admit card यहाँ पर अभी आपको मिलेंगे, बाकियों के admit card अभी नहीं मिलेंगे, तो इसलिए बाकी बच्चे परेशान ना हो, अपना पढ़ाई करते रहो। उसके बाद क्या कहता है, national testing agency is conducting, उसके बारे में बता दिया यहाँ पर, ठीक है। आपको जो सेकंड जो फेज है वो 15 जुलाई से लेकर 20 अगस्त तक चलने वाला है और 300 सिटीज़ हैं जिसके अंदर आपका पूरा एग्जामिनेशन होना है। अब यहाँ पर जो फर्स्ट हमारा फेज़ था CUET का, जो फर्स्ट फेज़ था उसमें 8,10,000 स्टूडेंट अपीयर हुए थे और जो सेकंड फेज़ है उसमें 6,80,000 स्टूडेंट जो है वो अपीयर हो रहे हैं टेस्ट के लिए। जो फेज़ 1 था उसमें phase 1 of CUET under graduate was conducted from 15 to 20 July, जो 15 से 20 जुलाई के बीच में हुआ था, ठीक है। उसमें approximately 2 lakh candidate were scheduled in the phase 1। 160 शहरों में ये हुआ था। ये तो ये सब इन्फॉर्मेशन आप, आपके काम की जो इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पर क्या है। All the candidate are already aware of their city of allotment and schedule of examination for the various subject chosen by them. आप लोगों को अभी थोड़ा बहुत पता होगा कि आपका सेंटर कहाँ पर पड़ रहा है, जो पहले से ही एनटीए आपको एक कंफर्मेशन मेल भेज देता है जहाँ पर आपको ये पता लग जाता है कि आपका जो सिटी है सेंटर की वो कहाँ पर है। अब यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उनको थोड़ा ध्यान से देखना। तो admit card 4, 5 और 6, सिर्फ इन 3 डेट्स के लिए admit card है। बाकी कोई बच्चा परेशान ना हो बिल्कुल भी कि उसका admit card अभी नहीं आया। 4, 5 और 6 बस यहाँ पर है। और कहाँ से आपको admit card download करना है, ये जो वेबसाइट आपको दे रखी है, जो आप ये नोटिफिकेशन खोलोगे तो उसमें C U T summer dot A C dot in, यहाँ पर जाके आपको आपका admit card मिलेगा। एवरी एफर्ट, ये बड़ी इंपॉर्टेंट, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको ध्यान से पढ़ लेना कि admit card download करने के बाद फिर कुछ नहीं होगा, ठीक है। बड़े ध्यान से समझ लेना, ध्यान से पढ़ लेना। कह रहा है every effort is being made to provide candidate their first choice of city, however due to insufficient number of registered candidate in a city और insufficient number of secure notes, a different city may have been allotted in the some cases. This is being done as per the policy of the NTA. मतलब जो आपने फर्स्ट चॉइस भरी थी, हो सकता है कि वो सेंटर आपको ना मिला हो जो आपकी जो सिटी आपने भरी थी। मान लो आप दिल्ली में रहते हो, आपने दिल्ली भरा हो, दिल्ली का आपको सेंटर ना मिलके कोई और सेंटर मिल गया हो, ऐसा हो सकता है क्योंकि वहाँ पर इनसफिशिएंट नंबर ऑफ कैंडिडेट हो या फिर वहाँ पर जो सिक्योरिटी रीजन, सिक्योरिटी नॉर्म्स होते हैं एनटीए के, वो वहाँ पर फॉलो ना किए जा रहे हों। तो ऐसे बच्चों को करना क्या है? Such candidate have been given a choice to either avail the examination facility at the different city allotted now. यानी या वो चाहते हैं कि भाई जहां पर उनको अलॉट हुआ है वहां पर वो जा सकते हैं, और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है यहां पर, और exercise the option to appear in the earlier city at a later date. या फिर आप ऑप्शन चूज कर सकते हैं कि आपको अपने ही शहर में चाहिए भैया सेंटर, आप दूसरी डेट को दे दोगे, बाद में दे दोगे। 4 5 6 को अगर आपका नंबर पड़ा हुआ है तो आपको 4 5 6 को नहीं देना। फिर 10 अगस्त के बाद जो डेट आपको मिलेगी वहां पर आप हो सकता है कि जो आपकी अपनी सिटी है वहां पर ही आपको सेंटर मिल जाए। अब इसके लिए करना क्या है, इसके लिए करना क्या है, आफ्टर 10 अगस्त ये हो गया, this candidate are requested to exercise this option before downloading. Download करने से पहले, download करने से पहले आपको ये काम करना है। Their admit card and their examination will be scheduled after 10th August 2022. This option can be seen on the official website of CUET undergraduate for downloading the admit card. ये ऑप्शन आपको admit card जब download आप करने बैठोगे ना, तो admit card download करने से पहले आपको ये ऑप्शन मिलेगा। तो ध्यान रखना बच्चों, download करने के बाद कुछ नहीं होगा, फिर आप कंप्लेंट करते फिरो कि भाई ये हो गया वो हो गया सर, ऐसे क्या, अब क्या करें। Download करने से पहले, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं, download करने से पहले आप देख लेना कि जो सेंटर आप चाहते थे, जिस सिटी में आप चाहते थे, सेंटर तो नहीं मिलेगा, जिस सिटी में आप चाहते थे वो सेंटर आपको वहां पर मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। अगर मिल रहा है तो ठीक है भैया, जाओ एग्जाम दो। अगर दूसरी सिटी में आपको सेंटर अलॉट हुआ है और आपको कंफर्टेबल है कि आप वहां पर जाके भी एग्जाम दे सकते हो, दे आओ, ठीक है। लेकिन आप चाहते हो कि नहीं आपकी सिटी में ही आपको सेंटर मिले, तो आपको जो download करोगे ऑप्शन, वहां download का ऑप्शन नहीं होगा, वहां पर आपसे पूछा जाएगा। तो पूछोगे तो वहां पर ये चीज़ें आपको वहां पर फिल करनी है कि आपका जो 10 अगस्त का जो बाद का जो फेज होगा उसमें आपका admit card इश्यू होगा, यानी आपको एग्जाम तब देना होगा। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बहुत से बच्चे फेज़ वन में परेशान हुए थे। इवन मेरी जो डॉटर है उसका भी सेंटर दिल्ली से उठा के नोएडा डाल दिया एक दिन पहले। तो ऐसे बहुत से बच्चे परेशान हुए थे, कई बच्चों के कॉल आए थे सर क्या करें, कुछ बच्चों के एग्जाम भी छूट गए थे इस वजह से। A few representation were also received from the candidate who have other entrance and competitive examination during this period or have been affected by flood etc. Such request has been considered and their city date has been changed. तो किसी बच्चे ने अगर मान लो किसी का दूसरा कोई कंपटीशन एग्जाम दे रहा है, कोई दूसरा एंट्रेंस टेस्ट दे रहा है, तो उसने जो रिक्वेस्ट डाली थी वहां पर, तो वो भी एनटीए कंसिडर कर रहा है और उनके जो एग्जामिनेशन शेड्यूल है वो चेंज हो चुका है अकॉर्डिंग टू एनटीए। तो आप चेक कर सकते हैं कि आपका चेंज हुआ है या नहीं हुआ।
Some of the candidate who were earlier scheduled to appear on 4, 5 and 6 August are shifted to 12, 13 and 14 August due to the various entrance examination. यानी उनकी जो डेट है 4, 5, 6 से शिफ्ट हो गए, कितनी पहुंच गई है, 12, 13 या 14 को उनका एग्जाम होगा। If there is any issue in the downloading the admit card, the candidate can email at this. अगर कोई इशू है तो तुरंत इस पर आप ईमेल कर दें, लेट मत करना, आज ही डाउनलोड कर लेना। और अगर कोई इशू आपको लगता है, अपना admit card चेक करो, कोई इशू लगता है तो यहाँ पर जाके आप उसको मेल कर देना। The admit card for the examination to be held after 6 August will be issued later. जो 6 अगस्त के बाद वाले एग्जाम होंगे उनका admit card आपको बाद में मिलेगा, तो उसके बारे में भी आपको यहाँ पर अपडेट मिल जाएगी। कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि कब करना है, क्या करना है, सब कुछ मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा। बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, बस अपना आप काम कीजिए, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन अच्छे से कीजिए। ओके, आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्दी से जल्दी 10 बजे, 10 बजे खुलेगी, उससे पहले पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, और 10 बजे भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, वो खुली रहेगी। 11 बजे कर लेना, 12 बजे कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। Okay, all the best to exam.